हेलो गाइज वेलकम बेक टो आरे न्यू वीडियो तो गाइज आज हम बात करने वाले चेस्ट के एक्साइज के बारे में चेस्ट की कौन सी एक्साइज होगी तीन एक्साइज होगी और तीनों मिडिल चेस्ट के लिए होगी कौन कौनशी होगी, फ्लेट बेंच प्रेश, फ्लेट बेंच डंबल प्रेश, और फ्लेट बेंच डंबल फ्लाई, तो चले काइज वीदियो को शुरू करते हैं, बिना देरी के, तो लेट्स टार्ट द वीडियो, तो गाइज पैली चीज तो यह, कि यह सबकी फेवरेट एक इंजड भी ज्यादतर लोग इसी पर होते हैं बताऊंगा उसका विकारण कैसे होते हैं जड तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो तो ये है अपनी बेंच प्रेस्स के तरीके से पर्फ़र्म करना है क्या करना है उससे साथ अपने पहले वीडियो अदी फिर भी इसके इंदर सब्सक्राइडब होजाती है और जीमो में अलग से बैंच भी होती इसके फ्लेट बैंच कि तो इसके अंदर क्या होता कि बैसिकलिए बैंच एक दम फ्लेट रहती चीदी पूरिया आपके मिडल चेस्ट को ट्रेंड करेगी और इसका इफ्ट चेश्ट और ट्राइशेप पे याएगा ट्राइशेप लकास आएगा वाकि अगर अब शाही से प्रफॉर्म पूरा चेस्ट वहाएगा तो मिडल चेस्ट के लिए एक साई जोती है इस पर आप लगा सकते हो पंद्रा बारा और दस और आप चारत दस नहीं अगर अब हमf बा 파ी ब recommend बर्लइक टिंद वर लगा लोगा रπαई और विल्कूल स्लोली स्लोली पर्फॉर्म करें हर वीडियो में यहीं वात आती हैं मेरे मुझसे की दीरे दीरे परफॉर्म कर रहें इंजएड होने कारण वह भी बताऊंगा लास्ट में वीडियो के किस तरीके से इंजएड हो जाते हैं लोग भी तो चलिए गाई दूसरे एक साइज अपनी डंबल प्रेस डंबल प्रेस के अंदर क्या होता है कि आपको सेम प द्टो में सुख़ुने तो एक चीज तो चीज तो यह हुग योगी दूसरी चीज हातों को बराबर र's लिफ्ट करें एक रहें अन्व Coordinator योडि योट्र लिखकर करें लाता करते हैं नेम्हीं सीरों सेट्स अगर आप चार लगाते हो तो पंदरा बारत दस और आठ होंगे वेट कम से उपर की तरफ बढ़ते वे जाना है और बढ़ी आराम से दिर दिर फर्फॉम करना है तीसरी एक साइज अपनी डंबल फ्लाई इसके अंदर भी लेट ना सेम पोस्टर पे हातों को एक दम सी कर सकते हैं इसमें चेस्ट को अपर कि तरफ किर रखना है तो चलिए इंजरी की बात कि तो मैंज बेंस प्रेंस में इंज्रे ऐसे कर्वाते हैं कि जैसे बिग्नर रोग आ गई क्या करते हैं कि उठाते रहते हैं एक समय इंजरी करते हैं तरी दरीन het अरतए कम-कम से प्र्ण कर लिया फिर क्या होता है कि कोई दوسरा वंदफ वैट मार रहा हो तो 5 कंजी एक्जामबल के लिए वो 10 के जी लिफ्ट करेंगे तो इस तक्र में काफी लोगों के इंजरी हो जाती है काफी लोग बेड रेस्ट पे चले जाते हैं काफी दिनों के लिए तो इस चीज का ध्यान रखें कभी भी अपनी लिमिट हो उस तरीके से काम करें और आप लिमिट से ज़्यादा वेट उठा रहें तो पिच्छे सपोर्ट के लिए किसी को खड़ा जरूर रखें विदाउट सपोर्ट के आप हेवी वेट लिफ्ट कर रहे हो तो आपको काफी बारी मात्रा मिभण भी हो सकता और इंज्री भी हो सकती है तो जलेए बैस वीडियो यही थी और इन ही तीन एक्साइज है बारे में बात करना था और दीर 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 वरक आउट वों भणावांगा हो वरकाउट के उप igare कराने का तो आपको जल्दी से जतना जल्दी करआएं तो काफि लोग बोलेंगे कि बाई सो सब्सक्राइबर लोग दंडरेड को बड़ा सुंकी तो बड़ा पाहोगे और बड़ा कुछ करेंगे तो बड़ा करना यह पड़ेगा अपन को तो चलिए गाइज जल्दी से इट करवाईए और वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें से करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें जय हिंद जय बारत जय जवान जय किसान मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में टेक केर